मंडी जिला के जिन विधानस्वाक शेत्रों में कांटे की टकर मानी जारी है वहाँ परत्याशियों की जीद का फैसला कर्मचारियों का वोट त्या कर सकता है मंडी जिला में 10 विधान सौक शेतर आते हैं और यजिला सरकार बनाने में अपनी एहम भूमिका निवाता है अभी तक के जो सर्वेश सामने आये हैं उनके अनुसार अधिकतर सेटों पर कॉंग्रेस और भाचपा में कांटे की टकर बताई जारी है मंडी जिला में 16,988 करमचारी मत दाता है इसमें 10,023 सीविल करमचारी है जबकि 6,955 डिफैन्स करमचारी है अभी तक जिला निर्वाचन अधिकारी के पास 7122 सिविल कर्मचारियों के और 2945 डिफेंस कर्मचारियों के बोर्ट पोस्टल बैलेट के मादेम से प्राप्त हो चुके हैं जबकि बाकी कर्मचारियों की पोस्टल बैलेट आने का क्रम लगातार जारी है जिला निर्वाचन अधिकारी मदन चोहान ने बताए कि यह प्रक्रिया 17 दिसंबर शाम 5 बजे तक जारी रहेगी जबकि 18 दिसंबर को सुबा से मत गन्ना का कारया शुरू होगा मदन चोहान के अनुसार अभी तक पोस्टल बैलेट का अभिहन काफी सफल रहे और करीब 15,000 पोस्टल बैलेट आने की संबावना जिदाई जारी है तो सब को मिला के 10,023 हमने सिविल साइट के ऑफिशल्स को दिये हैं और 6,955 जो है वो आर्मी पस्टल्स को भेजे हैं टोटल 16,988 पोस्टल बैलेट जो है गये हैं जिसमें से 9,892 पोस्टल बैलेट हमें रिसीव हो चुके हैं मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि अभी हमारे यहां पे जो है पुलिस हमारे जिला हेड़कॉर्टर पे पुलिस पस्टल जो डूटी पे थे वो आजकल वोटिंग उनकी चली हुई है और मैं उमीद करता हूँ कि जिस तरह से वोट हमें आर्मी पसल के और यहां पे हमारे भी आ रहे हैं क्योंकि वोटिंग जो है वो सतरतारी तक चल सकती है तो उमीद है कि लगवग 14,000-14,000 और हो सकता है 15,000 वोट भी हमें प्राप्त हो और काफी सक्सेसफुल हमारे यह पोस्टल बैलेट का ओपरेशन रहा है इस इलेक्शन में उहीं दुसरी तरप जिला परशाशन और पुलिस ने EBM को कड़ी निगरानी और सुरक्षा के घेरे में रखा हुआ है सभी विधान स्वक्षित्रों की EBM मशीनों को अलग लग स्ट्रॉंग रूम में रखा गया है SP मंडी अशोक मार की माने तो EBM की सुरक्षा के लिए 3-tier की सुरक्षा चकर बनाये गया है इसके साथ ही प्रतेख स्ट्रॉंग रूम के अंदर और बाहर CCTV केमरों का प्रापधान भी किया गया है स्ट्रॉंग रूम है उन स्ट्रॉंग रूम में 3-tier का हम लोगों ने सुरक्षा के इंद्जाम किये मैं आपको यह भी बताना चाहूंगा कि जितने भी स्ट्रॉंग रूम से हैं उसमें CCTV लगाए गए हैं अंदर और बाहर प्रों जगा तथा परामट्री फोर्सीज और आर्म्ट पुलीज और जले पुलीज के साथ साथ उनको CCTV से भी पॉनिंटर किया जा रहा है